हेलो स्टूडेंट, जय हिंद। यहाँ पर मैं आज बात करने वाला हूँ कि जितने भी आईटीआई में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट हैं, तो फाइनली आप लोगों का counselling के दौरान और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपका लगने वाला है। तो फाइनली मैं यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट्स आपको बताने वाला हूँ और जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है तो कैसे बनेगा, क्या उसके बिना आप लोगों का एडमिशन होगा या नहीं हो पाएगा, और यह डॉक्यूमेंट्स कहाँ से बनेगा, कितना समय लगता है, कितना फीस लगता है, सभी जानकारी इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो आपको फाइनली वीडियो को कंटिन्यू एंड तक देखना, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। Then उससे पहले आप लोग चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली अपडेट्स मिलती है। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि आपको हमारे इस चैनल पर आपको आईटीआई रिगार्डिंग अपडेट्स 100% सही जानकारी के साथ आप लोगों को बताई जाती है, जिससे आईटीआई छात्रों को काफ़ी हेल्प मिलता है और आप लोगों का एडमिशन जो है सरकारी आईटीआई में हो जाता है, जो कि प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट जुड़े हुए हैं तो उनको मालूम होगा, तो आप लोग भी बिलीव कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, फाइनली आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स का लिस्ट मैं तैयार कर लिया हूँ आप लोगों के लिए। फाइनली जो कि यहाँ पर 15 से 16 डॉक्यूमेंट्स आपका लगने वाला है। तो देखिए यहाँ पर दिया गया फाइनली bihar iti admission 2024। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को मैट्रिक या उसके समकक्ष परीक्षा का यहाँ पर प्रमाण पत्र आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए आप लोगों का जो मैट्रिक लेवल यानी टेंथ का जो आप लोगों का लगने वाला है वो आप लोगों का ओरिजिनल एडमिट कार्ड यानी प्रवेश पत्र आपका लगने वाला है। और दूसरा है ओरिजिनल मार्कशीट मूल प्रमाण पत्र, तीसरा है प्रोविजनल सर्टिफिकेट औपबंधिक प्रमाण पत्र, और चौथा है एसएलसी सीएलसी सर्टिफिकेट जो कि परित्याग प्रमाण पत्र, और पांचवा है कैरेक्टर सर्टिफिकेट आचरण प्रमाण पत्र, जो कि यह आप लोगों का टेंथ के बेस पे आप लोगों का बनेगा। ठीक है, तो टेंथ का जो आपका एडमिट कार्ड है उसका फोटोकॉपी लगेगा, ओरिजिनल मार्कशीट का फोटोकॉपी लगेगा जो कि प्रोविजनल सर्टिफिकेट है आप लोगों का उसका फोटोकॉपी लगेगा। और यहाँ पर बात करते हैं एसएलसी सीएलसी जो कि स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट और कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट होता है। तो आप लोगों का एसएलसी जो होता है, चाहे आप लोग टेंथ पास करके बनवाएं या फिर ट्वेल्थ पास करके बनवाएं या फिर ग्रेजुएशन करके आप लोग बनवाएं, जिसे आप लोग टीसी बोलते हैं, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट। ठीक है, तो आप लोगों का चाहे आपका टेंथ का हो, ट्वेल्थ का हो या फिर ग्रेजुएशन का हो, सभी आप लोगों का लग सकता है। यहाँ पर आप लोग कन्फ्यूजन ना हो कि आपका टेंथ का ही मांगेगा, तो आप लोगों का इंटरमीडिएट का और ग्रेजुएशन का भी आपका लग सकता है इसमें। अब बात करते हैं यहाँ पर करेक्टर सर्टिफिकेट का, तो यह भी आप लोगों के स्कूल से ही बन के मिलता है और अगर आप लोग चाहते हैं तो ग्राम प्रधान या फिर नज़दीकी पुलिस स्टेशन से आप लोग इसको बनवा सकते हैं। अब देखिए आप लोगों का बात आता है यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र का, जो कि आपका कास्ट सर्टिफिकेट होता है, और निवास प्रमाण पत्र, रेजिडेंस सर्टिफिकेट होता है। तो यहाँ पर यह जो आप लोगों का लगता है बनता है, यह आप लोगों का साइबर कैफ़े से बनता है, सहज जन सेवा केंद्र से। तो आप लोग नज़दीकी साइबर कैफ़े से आप लोग इसको बनवा सकते हैं और इसको बनवाने में आपका लगभग एक वीक से दस दिन का समय आपका लगता है। तो और इसको बनवाने में आप लोगों का पचास रुपये से लेकर के सौ रुपये का खर्चा आता है, ठीक है। तो आप लोग इसे जल्द से जल्द बनवा लें और यह आप लोगों का वैलिड होता है थ्री ईयर तक, यानी तीन साल तक यह आप लोगों का मान्य होता है। अगर आपके पास तीन साल पुराना है तो आप लोग इसे चेंज कर दीजिए, अगर तीन साल से पहले बना है तब आप लोगों का लग सकता है। देखिए नोट में दिया गया है E W S, S M Q, D Q या पी एच कैंडिडेट से आते हैं तो इसका सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात आता है आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी लगेगा और नेक्स्ट है आठ से दस हाफ फ़ोटो जो कि पासपोर्ट साइज़ का लगेगा और जो आपकी आईटीआई के एडमिट कार्ड पर दिया है वही आपका फ़ोटो चाहिए। तो आप लोग साइबर कैफ़े पे जाइए, अपना एडमिट कार्ड उनको दिखाइए, वो वहाँ से फ़ोटो को क्रॉप करके अपना पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपका बना देंगे, ठीक है। अगर आपके पास पहले से अवेलेबल है तो ठीक है, आप लोग उसी से बनवा लीजिएगा, या फिर आपके पास है आठ दस ठो तो उससे काम आपका चल जाएगा। अब देखिए आईटीआई का जो एडमिट कार्ड जो आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया था एंट्रेंस का, तो आप लोगों का एडमिट कार्ड जो आया था उसका फ़ोटोकॉपी यहाँ पर आपका लगेगा। अब भाई आपका जो रैंक कार्ड आया है, चाहे आपका डिस्ट्रिक्ट बेस पे आया है या फिर ओपन मेरिट के आधार पर आया है, तो दोनों आपका रैंक कार्ड यहाँ पर लगने वाला है। अब नेक्स्ट है आपका online counselling and choice filling, ठीक है। तो जो आप लोगों ने choice filling की करेंगे अपना counselling ट्रेड और कॉलेज, तो आप लोग इसका भी प्रिंट आउट कर लीजिएगा, इसका भी प्रिंट आउट यहाँ पर लगेगा। और यह आपको ट्रेड कौन कौन से चॉइस करना है, ठीक है, बेस्ट ट्रेड, तो उसको आपको मैं वीडियो बना दिया हूँ आपको, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप लोग वहाँ से जाकर कोई वीडियो देख लें और वही ट्रेड आप लोग चॉइस करेंगे तो आप लोगों का हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो सरकारी आईटीआई में एडमिशन आप लोगों का हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो आप लोगों का आईटीआई में एडमिशन के दौरान आप लोगों ने पार्ट ए और पार्ट बी का हार्ड कॉपी यहाँ पर यहाँ पर प्रिंट किया था, तो उसका यहाँ पर दोनों इसका प्रिंट आउट आपका लगने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पर अलॉटमेंट लेटर, जो कि आप लोगों का counselling के बाद लगभग एक वीक बाद आप लोगों का अलॉटमेंट लेटर आएगा, जिसमें आप लोगों का आईटीआई का नाम दिया रहेगा, ट्रेड का नाम दिया रहेगा, आपको रिपोर्टिंग कहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है और डॉक्यूमेंट का टाइम डेट क्या रहेगा उस पर आपका सारा डिटेल्स दिया रहेगा। तो उसका आप लोगों का यहाँ पर तीन प्रति आप लोगों को यहाँ पर प्रिंट करवाना है। अब बात करते हैं जांच पर्ची का, जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्लिप होता है, इसका टू कॉपी लगेगा। तो आप लोगों का जब अलॉटमेंट लेटर आएगा तो आप लोगों का 2024 का जो जांच पर्ची होता है उसके साथ ही आप लोगों का डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब मेडिकल सर्टिफिकेट यदि लागू हो कि कई कई आईटीआई संस्थान में आप लोगों का मेडिकल सर्टिफिकेट भी मांगा जाता है।
और कई कई आईटीआई में नहीं मांगा जाता है। तो आप लोग वहाँ पर पता कर लीजिए कि आप लोगों का वहाँ पे मेडिकल सर्टिफिकेट लगता है या नहीं लगता है। तो अगर लगता है तो आप लोगों का मेडिकल सर्टिफिकेट नज़दीकी गवर्नमेंटेड हॉस्पिटल से आप लोग इसे बनवा सकते हैं, ठीक है। इसे बनवाने के लिए आपका सौ से डेढ़ सौ रुपये आपका खर्चा आता है, ठीक है। तो इसमें कोई आपका जांच नहीं होता है, जनरली एक आप लोगों का फॉर्म होता है, उस पर आपका फ़ोटो रहेगा, साइन रहेगा, ठीक है। और वहाँ के जो गवर्नमेंटेड डॉक्टर होंगे वो वहाँ पे सब भर के उसको आपका मुहर साइन उनके द्वारा हो जाएगा, तो आप लोगों का मान हो जाएगा मेडिकल सर्टिफिकेट, ठीक है, बन जाएगा ऐसे ही। अब बात करते हैं यहाँ पर देखिए जितने भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर दिया गया है उसका कम से कम दो फोटो कॉपी तथा सभी ओरिजिनल भी लेकर जाएं। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैंने आप लोगों को पंद्रह सौ डॉक्यूमेंट्स बता बताए हैं तो उसका दो दो फोटो कॉपी आप लोग करवा लीजिएगा और साथ में ओरिजिनल भी डॉक्यूमेंट्स आप लोग लेकर जाइएगा, जिससे आप लोगों का मिलान करके आप लोगों का चेक किया जाएगा कि आप लोगों का जो सर्टिफिकेट्स है वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। तो फ्रेंड्स अगर इतने डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं तो आप लोगों का सरकारी आईटीआई में जो एडमिशन है वो फाइनली आप लोगों का कंप्लीट हो जाएगा। अगर एक भी डॉक्यूमेंट्स आपका छूटता है तो हो सकता है आप लोगों का जो एडमिशन है वो रद्द कर दिया जाएगा। और बात करते हैं आप लोगों का जो counselling की प्रक्रिया का, तो फ्रेंड्स आप लोगों का जो counselling की प्रक्रिया है जल्दी आप लोगों का स्टार्ट होने वाला है। लगभग दो से चार दिनों के बीच में आप लोगों का जो counselling की प्रक्रिया है वो शुरू कर दी जाएगी। जैसे ही आप लोगों की counselling की प्रक्रिया शुरू होती है फाइनली मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को बताते रहूँगा और नई नई अपडेट्स जो होती है वो भी मैं यहाँ पर आपको डेली बताता हूँ। तो आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिए, क्योंकि आपको डेली अपडेट्स मिलती है और यह सौ सौ परसेंट आप लोगों का सही जानकारी के साथ मैं आप लोगों को जानकारी देता हूँ।